जय माता दी, नमस्ते। तो आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे होलिका की अग्नि में कौन सी चीज़ें अर्पित करनी चाहिए जिससे करने से आपको सुख और समृद्धि का वरदान मिलेगा। तो चलिए इस वीडियो में जानते हैं। हिंदू धर्म में होली के साथ holika dahan का बड़ा महत्व है। हर साल फागुन माह की पूर्णिमा तिथि को holika dahan मनाया जाता है और अगले दिन रंगों की होली खेली जाती है। holika dahan की रात्रि में गोबर के उपलों और लकड़ियों को डालकर परिक्रमा की जाती है और फिर होलिका की अग्नि जलाई जाती है। तो चलिए अब जानते हैं कि होली के दिन होलिका की अग्नि में क्या-क्या अर्पित करना चाहिए। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार holika dahan के दौरान अग्नि को उस चीज को अर्पित करना बेहद शुभ माना गया है। मान्यता है कि इससे जीवन में सुख, समृद्धि और खुशहाली आती है। तो पहला वस्तु है नारियल। holika dahan के दौरान होलिका की ग्यारह बार परिक्रमा करें और आखिरी में सूखा नारियल, पान और सुपारी अर्पित कर सकते हैं। मान्यता है कि ऐसा करने से धन से जुड़ी समस्याओं से छुटकारा मिलता है और जीवन में सुख, समृद्धि और खुशहाली आती है। दूसरा वस्तु है जौ का आटा। कहा जाता है कि होलिका में जौ का आटा अर्पित करने से गृह कलेश से मुक्ति मिलती है और पारिवारिक जीवन में सुख शांति बनी रहती है। तो चलिए जानते हैं अगले वस्तु के बारे में। पान का पत्ता। मान्यता है कि होलिका में घी में भिगोए हुए बतासे और एक पान का पत्ता अर्पित करने से आर्थिक संकट से मुक्ति मिलती है और साल भर धन से जुड़ी दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ता। तो चलिए जानते हैं अब इसके आगे दूसरे वस्तु के बारे में। नीम की पत्ती और कपूर। मान्यताओं के अनुसार होलिका में दस नीम की पत्ती और कपूर का टुकड़ा अर्पित करने से स्वास्थ्य से जुड़ी दिक्कतों में राहत मिलती है। चावल के दाने। होलिका में धन, सुख, समृद्धि का आशीर्वाद पाने के लिए होलिका में जौ या चावल के कुछ दाने अर्पित करें। मान्यता है कि ऐसा करने से माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती है। तो ये जानकारी कैसा लगा Comment में जरूर बताएं और आपका कोई सवाल हो तो Comment में जरूर पूछे। जय माता दी, नमस्ते।